नमस्कार दोस्तों, इस वक्त की बहुत बड़ी Breaking News आ रही है कि बिहार बोर्ड की जो परीक्षा हुई थी 19 फरवरी वाली, वो हो गई है रद्द। सामाजिक विज्ञान की प्रथम पाली की जो परीक्षा हुई थी, एक प्रश्न पत्र जिसका क्रमांक एक सौ ग्यारह जीरो चार सात जीरो पाँच एट था, वो व्हाट्सएप पर वायरल हो गया था। जांच में स्पष्ट हुआ कि यह प्रश्न पत्र जिसका क्रमांक दिया गया है को जमुई जिले में भेजा गया था। ठीक है, उक्त आलोक में ये अध्यक्ष बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा इस मामले की पूरी जांच करने हेतु जिला पदाधिकारी जमुई एवं पुलिस अधीक्षक जमुई को निर्देशित किया गया है। तत्पश्चात इस संबंध में जिला पदाधिकारी जमुई व पुलिस अधीक्षक जमुई के पत्रांक 331 दिनांक 19 फरवरी को संयुक्त जांच प्रतिवेदन भेजा गया। यह प्रश्न पत्र जिसका क्रमांक दिया गया है जमुई जिले के स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के झाझा ब्रांच में रिजर्व रूप में रखा गया था। आज सुबह परीक्षा शुरू होने के पूर्व State Bank of India Jhajha से इस प्रश्न पत्र को लीक किया गया है और व्हाट्सएप पर भेजे जाने की संभावना ज्ञात हुई है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा इस मामले में प्राथमिकी दर्ज कराने का निर्देश दिया गया है तथा पुलिस द्वारा इस मामले की विस्तृत छानबीन की जा रही है। प्रारंभिक जांच में एसबीआई झाझा के संविदा कर्मी श्री विकास कुमार की संलिप्तता व्यक्त हुई है तथा इसके अलावा एसबीआई झाझा के तीन अन्य बैंक कर्मियों तथा श्री शशिकांत चौधरी, श्री अजीत कुमार एवं श्री अमित कुमार सिंह द्वारा घोर लापरवाही का प्रतिवेदन हुआ है और उनके खिलाफ जांच की जा रही है। इस संबंध में प्रारंभिक जानकारी प्राप्त हुई है कि जमुई जिले के State Bank of India Jhajha के संविदा कर्मी श्री विकास कुमार के संबंधी श्री भी इस मैट्रिक परीक्षा में सम्मिलित होने वाले थे और इसकी जांच चल रही है और पुलिस द्वारा अनुसंधान उपरांत ही इसकी पूर्व जानकारी प्राप्त होगी। आगे बता दें कि जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाए जाने का आलोक में समिति द्वारा आज सामाजिक विज्ञान की प्रथम पाली की परीक्षा रद्द करने का निर्णय लिया गया है। यानी सामाजिक विज्ञान की प्रथम पाली की परीक्षा रद्द हो गई है। समिति द्वारा यह परीक्षा, ध्यान दें, यह परीक्षा जो है जिनकी संख्या दी गई है आठ लाख छियालीस हजार पाँच सौ चार है कि सामाजिक विज्ञान की आज रद्द की गई है। परीक्षा को दोबारा आठ तीन दो हज़ार इक्कीस को आयोजित किया जाएगा। यानी अब ये परीक्षा जो है वो आठ मार्च को पुनः कराई जाएगी। ठीक है, तो बिल्कुल ध्यान से पूरी खबर देखिएगा। आठ मार्च को यहाँ पे पेपर होगा और आज के जो बीस फरवरी का जो पेपर है उसके लिए भी यहाँ पे निर्देश जारी किया गया है। इस संबंध में जिला पदाधिकारी को साफ-साफ नोटिस दिया गया है। यानी आप लोग का जो सोशल साइंस का पेपर था वो हो गया है कैंसिल। अब ये परीक्षा जो है आठ मार्च को पुनः कराई जाएगी। तो आप लोग जाने कि अब क्या
Unacademy लेकर आ गया है India largest scholarship test for NEET UG. Her Sunday की तरह इस संडे भी 21 फरवरी को सुबह 11 बजे यह स्कॉलरशिप कॉन्टेस्ट होने जा रहा है, जिसमें आप लाइव पार्टिसिपेट कर सकते हैं और खुद का रैंक देख सकते हैं कि इंडिया के टॉप स्टूडेंट के बीच आपकी क्या रैंक है और क्या वीकनेस है, सब कुछ इसमें शामिल होने के बाद आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे स्कॉलरशिप की टेस्ट की बात करें तो सिलेबस में क्लास इलेवेंथ, क्लास ट्वेल्थ और क्लास थर्टीन का सिलेबस आपके स्क्रीन पे है। जूलॉजी, बॉटनी, फिजिक्स, केमिस्ट्री सारे सिलेबस आप देख लेंगे। इसी सिलेबस से आपके क्वेश्चंस वहाँ पे पूछे जाएंगे। बात करें यहाँ पे ये टेस्ट के लिए इनरोल कैसे हो सकते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है। क्लास इलेवन, क्लास ट्वेल्व, क्लास थर्टीन किसी भी क्लास के लिए आप इनरोल कर सकते हैं। डेट याद रखेंगे ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी सुबह के ग्यारह बजे। टेस्ट फॉर्मेट की बात करें तो यहाँ पे 75 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा और 28 क्वेश्चंस होंगे। सेपरेट कॉन्टेस्ट होगा 11, 12 एंड 13 के लिए। नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एक और मौका यहाँ पे all India ranker summit for NEET UG and IIT JEE के लिए मिल रहा है, जो कि होने जा रहा है 20 फरवरी और 21 फरवरी को। तो आप इसमें आज ही शामिल हो। नीचे आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और इसमें Referral Code ABHISHEKTUTORIAL डालकर आप इनरोल कर सकते हैं। डेट याद रखेंगे 20 फरवरी एंड 21 फरवरी को सुबह के 10 बजे। तो आज ही जुड़े Unacademy, let's crack it.
अब यहाँ पे एक बार समझ लीजिए आप लोग फिर से विस्तार से, क्योंकि जो आपका 19 फरवरी का पेपर लीक हुआ था और इसके खिलाफ तेजस्वी यादव ने हल्ला बोल शुरू किया था, यानी तेजस्वी यादव ने मीडिया में आके पूरा बताया था कि कैसे पेपर आउट हुआ और सरकार इस बात को गंभीरता से नहीं ले रही है और इसमें लिए विधानसभा में भी इसके लिए आवाज़ उठाई गई थी। तो आपको बता दें कि 19 फरवरी का जो मैट्रिक का पेपर हुआ था सोशल साइंस का, दोनों पाली का परीक्षा जो है वो रद्द हो गया है और ये परीक्षा पुनः जो है 8 मार्च को कराई जाएगी। तो यहाँ पे जान लीजिए, अब जो 20 फरवरी का पेपर होना है, यानी आज का जो पेपर होना है, उसके लिए यहाँ पे एहतियात बढ़ा दी गई है। अब जो परीक्षा केंद्र पे आप लोग जाएंगे तो आज आप जो है बिल्कुल धैर्यपूर्वक एग्जाम देना, थोड़ा सा भी अगर हिल डोल करोगे तो आपको एक्सपेल्ड कर दिया जाएगा। इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना, जो आपको आता है वही परीक्षा में लिखना, ठीक है। तो आज की परीक्षा टाइट होने जा रही है, बिल्कुल सिक्योरिटी टाइट होगी, तो आप लोग बिल्कुल टाइम पर पहुंच जाना। अगर चीट के चक्कर में इधर उधर रहोगे तो आपको परीक्षा केंद्र में शामिल होने नहीं दिया जाएगा। अगर तो 5 मिनट या 2 मिनट का भी लेट होता है तो आपको परीक्षा केंद्र में शामिल होने नहीं दिया जाएगा। आज बिल्कुल ध्यान से आप लोग परीक्षा देना। और किसी भी यूट्यूब चैनल पे कोई भी परीक्षा का क्वेश्चन जो आपका वायरल किया जा रहा है उसके खिलाफ भी यहाँ पे सख्त कार्रवाई की जा रही है। तो आप किसी भी चैनल पे जो आप क्वेश्चन आएगा वो आपका फेक ही होगा, तो उस पर आप बिलीव मत करना, क्योंकि यहाँ पे कार्रवाई होने का निर्देश दिया गया है। तो सभी जो भी क्वेश्चन देंगे वो फेक देंगे, रियल क्वेश्चन अब तो कोई देगा नहीं। तो जो खुद से आए वही परीक्षा में जाकर लिखना है। आपको बता दें क्या जो 20 फरवरी की पहली पाली और सेकंड पाली की जो परीक्षा होगी उसमें एहतियात के तौर पर खुद नीतीश कुमार परीक्षा केंद्र का दौरा करेंगे। यानी आप समझ सकते हैं कि आज की परीक्षा कितनी ज़्यादा टाइट होने जा रही है। सभी परीक्षार्थी से निवेदन है कि वीडियो को शेयर कर दे ताकि सभी लोगों को पता चल सके कि सोशल साइंस का परीक्षा रद्द हो गया है और ये 8 मार्च को पुनः कराया जाएगा। आगे आपको बता दें कि आज की परीक्षा में भी अगर ऐसी ही धांधली देखी जाती है तो आज का पेपर भी रद्द हो सकता है। तो इसी से बचने के लिए किसी भी तरीका का कोई भी आसपास चीट दिखे तो परीक्षा संचालक को ज़रूर से सूचित करें ताकि आपकी परीक्षा जो है वो रद्द ना हो और आपका टाइम वेस्ट ना हो। हो सकता है कल बहुत का पेपर अच्छा गया होगा और उन्होंने चीट नहीं की होगी, फिर भी उनका पेपर जो है अब कैंसिल हो गया है, उन्हें पुनः परीक्षा देनी होगी। यहाँ इसकी खबर मैंने कल शाम को ही दे दी थी और आपको बता दें कि ये जो क्वेश्चन वायरल हुआ था वो आपका झाझा से वायरल हुआ था, जिसमें एसबीआई के कर्मचारी की हाथ हुई थी, क्योंकि उनके रिलेटिव्स इस बार परीक्षा दे रहे हैं और उन्होंने ये पेपर लीक करवाया क्योंकि वही पेपर रखा गया था। ठीक है, जो कि प्रश्न पत्र है जिसका वायरल हुआ है उसका यहाँ पे देखिए रोल क्रमांक भी जारी किया गया है। और इसीलिए कल यूट्यूब पे भी कुछ यूट्यूबर जो है एग्जाम से एक घंटा पहले जो है क्वेश्चन दे दिए थे। तो जो जो यूट्यूबर यहाँ पे पहले क्वेश्चन दिए हैं उनके खिलाफ भी यहाँ पे कार्रवाई की जाएगी। ठीक है, तो आप लोग बिल्कुल ध्यान दें कि अब जो भी क्वेश्चन आएगा वो आपका फेक होगा, तो किसी भी फेक क्वेश्चन को देखकर नहीं जाएं, अपनी परीक्षा की तैयारी खुद करें और कोई भी व्हाट्सएप पे आप कोई भी क्वेश्चन को शेयर नहीं करें, क्योंकि अगर आपके व्हाट्सएप नंबर से शेयर होता है तो आपके खिलाफ भी कार्रवाई की जा सकती है। तो ऐसा कोई भी आपका पास क्वेश्चन आता है तो आप कोई भी क्वेश्चन को किसी भी व्हाट्सएप नंबर पर शेयर नहीं करें, नहीं तो आपके खिलाफ बड़ी कार्रवाई हो सकती है और आपको दो साल का बैन लगाया जा सकता है और आपको जेल भी हो सकती है। ठीक है, इस संबंध में जिला अधिकारी ने कड़ा निर्णय यहाँ पे लेते हुए सारे अधिकारियों को सूचित कर दिया जाया गया है कि अब जो भी परीक्षा होगी वो बिल्कुल टाइट होगी, बिल्कुल टाइट सिक्योरिटी में होगी। जो भी परीक्षा आपका बचा हुआ है 20 फरवरी से लेकर 24 फरवरी तक सभी परीक्षा यहाँ पे टाइट होने जा रही है। जो परीक्षा हो गया, यानी कि अब सिर्फ तीन परीक्षा हुई थी जिसमें मैट्रिक साइंस और सोशल साइंस का हुआ था, तो मैट्रिक सॉरी मैथमेटिक्स और साइंस का तो आपका ठीक हो गया, लेकिन सोशल साइंस की परीक्षा रद्द हो गई। तो आने वाले दिनों में अगर यही हाल रहा तो आगे की भी परीक्षा रद्द हो सकती है। और ऐसे में बिहार बोर्ड का नाम एक बार फिर से बदनाम हो गया है कि बिहार बोर्ड में भी परीक्षा जो है वो हमेशा क्वेश्चन आउट होता है, क्योंकि मैट्रिक का परीक्षा बिहार बोर्ड के लिए बहुत बड़ी परीक्षा होती है, इसे सभी न्यूज फोकस करते हैं। जहां एक बार रूबी राय ने बिहार बोर्ड को बदनाम किया था, इस बार फिर से क्वेश्चन आउट करा कर तेजस्वी यादव ने जो हल्ला बोल किया है। इससे बिहार बोर्ड की काफ़ी बदनामी हुई है क्योंकि यहाँ पे परीक्षा को कैंसिल कर दिया गया है और आज सारे न्यूज़पेपर में भी ये इश्तिहार देखने को मिल जाएगा कि बिहार बोर्ड की मैट्रिक की परीक्षा रद्द हुई और पेपर में चली क्वेश्चन होगा आउट। तो यानी कि इस तरीके से देख सकते हैं कि जब बिहार बोर्ड की बदनामी हो रही है तो आपकी परीक्षा जो है वो कितनी ज़्यादा टाइट हो सकती है, इसका अनुमान आप खुद लगा सकते हैं। तो अब जो है जो भी परीक्षा बचा हुआ है वो सब कुछ टाइट हो जाएगा, जो थोड़ी बहुत ढील दी जा रही थी वो सब यहाँ पे ख़त्म कर दिया जाएगा। आपको बता दें, रद्द परीक्षा फिर से सुन लीजिए, आठ मार्च को होगा। तो वीडियो को कर दीजिए सभी दोस्तों को शेयर, क्योंकि उनकी सोशल साइंस की परीक्षा रद्द हो गई है। उन्हें जानकारी होनी चाहिए कि आपका सोशल साइंस का परीक्षा उन्नीस फरवरी का रद्द हो गया है। पुनः यह परीक्षा जो है वो आपको करवाई जाएगी आठ मार्च को। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, बने रहें इस चैनल पर। चैनल को सब्सक्राइब जरूर से जरूर करें, दोस्तों को शेयर करें।